सदाबहार सच्ची कहानियों पर आप सभी का स्वागत है। एक आदमी के लिए उसका सम्मान और चरित्र सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है और अगर वह मर्द अपनों से बहुत दूर देश में बैठा है तो उसके लिए अपनी भावनाओं और अपनी इच्छाओं को नियंत्रित करना और भी मुश्किल है, खासकर अगर वह शादीशुदा है तो। मेरी कहानी भी कुछ ऐसी ही है। भले ही मैं शादीशुदा था, फिर भी मुझे अपनी पत्नी को छोड़कर ग्रीनलैंड जाना पड़ा। इसलिए वहाँ की महिलाओं ने मेरे साथ जो किया उसे जानकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। मैं बिस्तर से उठा और बाथरूम की तरफ बढ़ गया। मुझे बाथरूम में नहाना था। मेरी ग्रीनलैंड की मैडम ने रात मुझसे कुछ ऐसा करवाया था, उसके बाद मुझे नहाना बहुत ज़रूरी हो गया था। मैं शावर खोलकर उसके नीचे खड़ा हुआ और आंखें बंद करके रात के एक एक पल को सोचने लगा। लेकिन पता नहीं क्यों जितना ज़्यादा मैं सोच रहा था उतना ही मेरा दिमाग बंद हो रहा था। रह रह कर मुझे अपनी पत्नी का ख्याल आ रहा था जिससे मैं हिंदुस्तान छोड़कर आ गया था। मेरी ग्रीनलैंड की मैडम ने जो हरकत मेरे साथ की थी मैं कभी सपने में भी नहीं सोच सकता था। वह जानती थी कि मैं शादीशुदा हूँ, उसके बावजूद भी पता नहीं क्यों उन्होंने रात मेरे साथ ये सब कुछ किया था। शावर के पानी के साथ साथ मेरी आंखों से भी पानी बह रहे थे। मुझे अपने आप पर बहुत शर्मिंदगी महसूस हो रही थी और ये जानकर आप भी दंग रह जाएंगे कि किस तरह मेरी ग्रीनलैंड की मैडम ने मेरे साथ। अब सुनिए मेरी कहानी मेरी जुबानी। मेरा नाम मकसूद है। मेरा ताल्लुक यूपी के अलीगढ़ से है। मेरी शादी को दस दिन बीते थे कि अचानक ही मुझे ग्रीनलैंड की एक कंपनी से फ़ोन आ गया था। मुझे वहाँ नौकरी मिल गई थी। उस नौकरी के लिए मैं पिछले दो सालों से बहुत कोशिश कर रहा था, मगर मैं सोच भी नहीं सकता था ये नौकरी मुझे इस टाइम मिलेगी जब मैं अपनी शादीशुदा ज़िंदगी की शुरुआत कर रहा था। उस नौकरी को हासिल करने के लिए मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत की थी, इसलिए जब मुझे ये नौकरी मिलने की खबर मिली तो मेरी खुशी का ठिकाना ना रहा। लेकिन वही दूसरी तरफ मेरी पत्नी सहाना, जिसे इस बारे में कुछ भी मालूम नहीं था, उसे पता चला तो उसने एक अलग ही हंगामा खड़ा कर दिया था। इस तरह रोई कि मैं बता भी नहीं सकता। कहने लगी, मकसूद आप मुझे इस तरह छोड़कर नहीं जा सकते, ना ही शादी से पहले आपने कोई ऐसी बात की थी। ये तो सरासर मेरे ऊपर जुल्म है, मेरे साथ गद्दारी है। मैंने उसे प्यार से समझाने की बहुत कोशिश की। मैंने दो साल पहले इस नौकरी के लिए बहुत कोशिशें शुरू कर दी थी। मुझे क्या मालूम था इस तरह शादी के दस दिन बाद ही मुझे ये नौकरी मिल जाएगी। ये सब तुम्हारे नसीब से मुझे मिल रहा है। देखो, मैं ग्रीनलैंड जाऊंगा तो हम दोनों के ही नसीब बदल जाएंगे। सहाना ने जल्दी मना कर दिया। कहने लगी, मुझे ऐसा पैसा नहीं चाहिए जिसके लिए आपसे दूर रहना पड़े। इससे पहले कि मैं सहाना की बातों में आकर मना करता, हमारे झगड़े की आवाज़ पर मेरी माँ मेरे कमरे में चली आई और जब उन्हें मेरी इस नौकरी का पता हुआ तो वह बहुत खुश हुई। मेरे हाथ चूम कर कहने लगी, मकसूद, ये नौकरी बिल्कुल भी मत छोड़ना। तुम्हारी ये नौकरी सिर्फ तुम्हारे लिए नहीं बल्कि तुम्हारी पत्नी, तुम्हारी बहनों और तुम्हारे आने वाले बच्चों के हक में भी है। ये नौकरी बहुत अच्छा साबित होगा। अभी शादी के लिए छोटी तुम्हारी तीन बहनें घर में बैठी हैं और फिर सोचो कल को तुम्हारे बच्चे होंगे। इस महंगाई के ज़माने में तुम कैसे हम सब के खर्चे उठा पाओगे? सहाना तो अभी विदा होकर हमारे घर में आई है, इन बातों को नहीं समझती। जब खरीदारी की जिम्मेदारी उस पर पड़ेगी तब औरत को पता चलता है कि पैसा किस तरह अहम रखता है। माँ के आगे सहाना बिल्कुल चुप थी, लेकिन उसकी बरसती आंखें बता रही थी कि वह माँ की बातों से बिल्कुल भी सहमत नहीं है। एक तरफ माँ थी जो चाहती थी कि मैं अपनी भविष्य की खुशियों की तलाश में परदेश चला जाऊं, और दूसरी तरफ मेरी पत्नी थी जो कुछ समझ ना आया तो मैं घर से बाहर निकल पड़ा। ऐसे ही मैं अपने एक दोस्त के घर पहुंचा तो वो बहुत परेशान बैठा था। मेरे पूछने पर कहने लगा, यार हमारे देश के हालात इतने ख़राब हैं, कुछ समझ नहीं आता। अचानक ही मेरी नौकरी छूट गई है, बताओ ऐसी हालात में मैं क्या करूं? दो बच्चों का साथ है, मैं तो बहुत परेशान हूँ, दिल चाहता है अपनी जान ले लूँ। उसकी बात सुनकर मुझे बहुत ज़्यादा फिक्र सताने लगी थी। मैंने उसे तसल्ली दी, लेकिन मुझे यही लग रहा था कि अब इस देश में रहकर नौकरी करना बहुत मुश्किल है। जितनी भी मेहनत कर ली जाए, महंगाई की बढ़ती हुई समस्याओं की वजह से खर्चे उठाना बिल्कुल मुश्किल हो रहा था। बस उसी पल मैंने फैसला कर लिया कि अपने और सहाना के अच्छे भविष्य के लिए मैं एक कदम उठाऊंगा। मैं सहाना के रोने धोने को, उसकी बातों को नज़रअंदाज कर दिया था। मैं बस पैकिंग कर रहा था। कंपनी मेरा वीज़ा, टिकट सब कुछ हफ्ते भर में ही भेज दिया था। सहाना की माँ ने भी उसे बहुत समझाया था कि मेरे ग्रीनलैंड जाने से उसके हक में ही अच्छा होगा, लेकिन वह तो बस मेरा साथ ही चाहती थी। बार बार मेरा हाथ पकड़कर एक बात कहती थी, मकसूद मुझे छोड़ कर ना जाए। जब मैं उसके आगे हारने लगता तो उसका हाथ झटक कर कमरे से बाहर निकल जाता। मेरे लिए भी अपनी नई नवेली बीवी को छोड़कर जाना मुश्किल था, लेकिन हम दोनों के लिए बहुत बेहतर फैसला था। फिर वह दिन आ ही गया जब मुझे सहाना से जुदा होकर ग्रीनलैंड के लिए फ़्लाइट लेनी पड़ी। सहाना की हालत ने मेरा दिल हिलाकर रख दिया था, लेकिन मैं ये सोचकर खुद को तसल्ली दे रहा था कि दो चार दिन में मेरे बगैर रहने की आदी हो जाएगी। जब उसकी सारी ज़रूरत और ख्वाहिश पूरी होगी तो वह समझ जाएगी कि मैंने ये सब कुछ इसलिए किया है। मुझे जिस कंपनी ने बुलाया था उन्होंने रहने के लिए फ़्लैट भी दिया था, इसलिए रहने की कोई समस्या ही नहीं थी। कई घंटे की फ़्लाइट के बाद जब मैं यहाँ पहुँचा तो सबसे पहले मैंने घर पर ही फ़ोन लगाया तो सहाना ने मुझसे बात ही नहीं की थी। वह बहुत नाराज़ थी। माँ ने मुझे तसल्ली दी, कहने लगी फ़िक्र ना करो, कुछ दिन की बात है, मैं उसे खुद समझा लूँगी। माँ से खैर खैरियत हुई और मुझे फ़ोन रखना पड़ा।
सहाना के उस रोने धोने पर मेरा दिल दुखा था। मैं सोच भी नहीं सकता था कि वह इस तरह जिद्दी साबित होगी। मेरी मजबूरी समझने के बजाय वह मुझे और उलझा रही थी, मेरे लिए मुश्किलें खड़ी कर रही थी। पहले दिन तो मैंने आराम किया और दूसरे दिन उस कंपनी में पहुंच गया जहां मुझे हायर किया गया था। मेरी मैडम एक ग्रीनलैंड की औरत थी जिनके साथ मुझे काम करना था। उनकी इंग्लिश बहुत अच्छी थी और मेरी भी, तो हम दोनों इंग्लिश में ही एक दूसरे से बात कर रहे थे। उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से मेरी खैर खैरियत भी पूछी और उन्होंने अपने देश में मेरी स्वागत बहुत अच्छे से की थी। मैडम के अंदाज कुछ अजीब थे। मुझे अपने सामने बिठाकर वह सर से पैर तक मुझे देख रही थी कि मैं अपने आप में सिमट गया था। उनकी नज़रें मुझे अपने वजूद के आर पार होती हुई महसूस हुई थी। शायद मैं एक गैर मुल्क से था, इसलिए वह अच्छी तरह मेरा जायज़ा ले रही थी या फिर कोई और बात थी, मुझे अंदाज़ा ना हो सका। खैर, नौकरी का पहला दिन था, काफ़ी बिजी होते हुए बीत गया था। सारा दिन मैडम के साथ साथ था। वह मुझे काम समझा रही थी। यहाँ का काम करने का तरीका हिंदुस्तान से बिल्कुल अलग था। यहाँ एक एक मिनट का हिसाब रखा जाता था। कोई और अपने काम से बिल्कुल भी लापरवाही नहीं होनी चाहिए। फिर जब छुट्टी का टाइम आया तो मैडम ने मुझे ऑफ़र की कि मैं उनके साथ उनके घर पर डिनर पर चलूं। उनकी बात सुनकर तो मैं हैरान हुआ। कहने लगी कि आप हमारे मेहमान हैं, पहले दिन तो हमारे साथ डिनर बनता है। वह मेरी मालकिन थी, इसलिए मेरा मना करना मुमकिन नहीं था। मैं उनके साथ घर चला गया। घर गया तो बहुत ही खूबसूरत सा पलंग था। यहाँ की हर चीज़ हिंदुस्तान से बहुत अलग थी और बहुत खूबसूरत थी। मैडम ने नौकरानी को कहकर खाना की तैयारी शुरू करवाई और मुझसे कहने लगी, ड्राइंग रूम में बैठने से अच्छा है मेरे कमरे में चलो। ये बात मुझे कुछ अजीब लगी। मैं गैर औरत के कमरे में मुंह उठाकर चला जाऊं। कम से कम मेरी परवरिश तो ऐसी नहीं हुई थी और ना ही हिंदुस्तान की ऐसी कोई कल्चर थी। मैंने मना किया और कहा कि नहीं, मैं ड्राइंग रूम में ठीक हूँ। वैसे भी मेरी मैडम एक अकेली औरत थी, घर पर एक नौकरानी और मैडम के सिवा कोई नहीं था, इसलिए मैं ज़्यादा अपने आप में एहतियात रखना चाहता था। अगर हिंदुस्तान होता तो मैं एक अकेली औरत के घर में कभी कदम रखने के बारे में कभी ना सोचता। मैडम मुझे कपड़े बदलने का कहकर चली गई और जब वापस लौटी तो उन्होंने एक बहुत ही फैशन वाला सूट पहन रखा था जो मुझे नज़र चुराने पर मजबूर कर रहा था। वह कहने लगी कि अब तुम मेरे नौकर नहीं हो, तुम कंपनी से बाहर हो, तुम यहाँ मेरे मेहमान हो, आराम से और तसल्ली से हम बात कर सकते हैं। वह मेरे बिल्कुल बराबर आकर बैठ गई तो मेरे लिए सांस लेना मुश्किल हो गया था। आज से पहले मैंने किसी औरत के साथ तन्हाई में इस तरह करीब नहीं बैठा था। मैडम ने मुझसे मेरी शादीशुदा ज़िंदगी के बारे में बातचीत करने लगी और सहाना के बारे में सवाल पूछने लगी। मुझे हैरत हुई कि उन्हें मेरी पत्नी में इतनी क्या दिलचस्पी हो गई है, लेकिन उनके सारे सवाल जवाब ही मेरी शादीशुदा ज़िंदगी से जुड़े हुए थे। यहाँ तक कि उन्होंने बड़ी बेबाकी से मेरे और सहाना की निजी ज़िंदगी के बारे में भी सवाल कर लिया था और ये बात मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी थी, मगर मैं सोच कर भी बिल्कुल चुप रह गया था।
शायद यहाँ ऐसी बातें आम होगी। लोग किसी की निजी ज़िंदगी के बारे में सवाल करते होंगे, झिझक महसूस ना करते हों। और फिर उन्होंने बहुत अजीब बात कही। कहने लगी, दो साल पहले तुम्हारी फाइल मेरे सामने थी, लेकिन उस टाइम तुम कुंवारे थे। जब मुझे पता चला कि तुम शादीशुदा हो गए हो, तब मैंने तुम्हें यहाँ नौकरी के लिए बुलवा लिया था, क्योंकि मैं एक शादीशुदा मर्द को ही रखना चाहती थी। जब पहली दफ़ा मैंने तुम्हारी तस्वीर को देखी थी, तुम मुझे बहुत पसंद आ गए थे और फिर जैसे ही तुम्हारी शादी हुई तो मैंने तुम्हें यहाँ नौकरी के लिए बुलवा लिया। मैंने हैरत से मैडम से पूछा था, मेरी शादीशुदा होने से इस नौकरी का क्या ताल्लुक है? मेरी बात सुनकर उनके चेहरे पर अजीब सी मुस्कुराहट फैल गई थी और कहने लगी, हिंदुस्तानी मर्द शादीशुदा हो तो उसकी बात ही कुछ और होती है। मैं नासमझी से उन्हें देख रहा था और हंसकर कहने लगा, कुछ ही दिनों में तुम्हें समझ आ जाएगी कि मैं ऐसा क्यों कर रही हूँ। मैंने मैडम के साथ खाना खाया, बहुत ही अच्छा खाना बना हुआ था। उसके बाद जब मैंने अपने जाने की परमिशन मांगने लगा तो मैडम कहने लगी, रात बहुत हो गई है, अब तुम यहीं रुक जाओ, मुझे कोई ऐतराज़ नहीं होगा। उनकी बात सुनकर मैं चौंक गया था कि कैसे वो मुझ जैसे अजनबी को अपने घर पर ठहरने की बात कर सकती थी, जबकि वह खुद भी यहाँ अकेली रहती थी। आज हमारी पहली मुलाकात थी। मैंने बड़ी मुश्किल से उनसे इजाज़त ली थी और अपने फ्लैट पर चला आया। मेरी ग्रीनलैंड की मैडम मेरी समझ से तो बिल्कुल बाहर थी। उनकी मुस्कुराहट, उनकी बातों में सभी बहुत अलग लगती थी, लेकिन इस सब के पीछे उनका क्या मकसद था, इस बात का अंदाज़ा मुझे फ़िलहाल बिल्कुल भी नहीं हो सका था। मुझे सहाना से बात भी नहीं करनी थी। मैंने सहाना को फ़ोन लगाया, लेकिन उसने तो मेरा फ़ोन ही नहीं उठाया। तंग आकर मैंने अपनी बहन को फ़ोन लगाया, उससे कहा कि अपनी भाभी से मेरी बात करवाओ। मेरे सख्त शब्दों पर मेरी बहन घबरा गई और न जाने उसने सहाना से ऐसा क्या कहा कि सहाना मुझसे बात करने लगी। ना चाहते हुए भी मैं उसे शिकवा कर बैठा था कि उसने दो दिन से मुझसे बात क्यों नहीं की, मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। सहाना खूब रोई और कहने लगी, आप यहाँ मुझे छोड़कर चले गए हैं, मेरा यहाँ कौन है? आपके जाते ही तो सारे घर के काम मेरे सर पर डाल दिए गए हैं। शादी के दस दिन बाद भी मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मैं बेसहारा हो गई हूँ, कोई मेरा है ही नहीं, आप भी नहीं। कहीं ना कहीं उसकी शिकवा शिकायतों को समझ सकता था, इसलिए बस प्यार से उसे समझा रहा था। बहुत देर समझाने के बाद असर हुआ कि चुप हो गई, लेकिन फ़ोन रखने के बाद मुझे उसकी कमी शिद्दत महसूस होने लगी थी। मैं सारी रात बेचैनी से करवटें बदलने लगा। मैं एक जवान मर्द था, मेरे अंदर बहुत से जज्बात थे और फिर शादी के दसवें दिन ही बीवी से दूर हो जाना एक बहुत बड़ी मुश्किल घड़ी थी। लेकिन मुझे ये अंदाज़ा नहीं था कि यहाँ आगे मेरे साथ क्या होने वाला है। पहला महीना काफ़ी अच्छा बीत रहा था, मेरी तनख्वाह भी ठीक ठाक थी। मैंने घर पर जब इतना सारा पैसा भिजवाया तो मेरी माँ की खुशी का ठिकाना न रहा। वह कहने लगी, देख मकसूद, नौकरी छोड़ने के बारे में कभी मत सोचना, कहीं ऐसा ना हो कि सहाना की बातों में तू लौट आए। दो साल से पहले छुट्टी लेकर भी ना आना। मैंने उन दो सालों में तेरी एक बहन की शादी तो करवा ही दूंगी। माँ की बात सुनकर मैं भी खुश हो गया था कि चलो मेरे बाहर आने से कम से कम मेरी बहनों की शादियाँ तो निपट जाएगी। सहाना की शिकायतें अभी भी वैसी की वैसी थी, लेकिन मैं उन पर कभी ध्यान नहीं देता था। जब भी वह शिकवा शिकायत करती मैं अपनी मोहब्बत से उसे मना लेता। फिर जैसे ही हुआ मेरी नौकरी का दूसरा महीना शुरू हुआ। एक शाम छुट्टी के टाइम मैडम ने मुझे अपने कमरे में बुलाया और कहने लगी, तुम क्या काम से फ्री होते ही अपने फ्लैट में जाकर बंद हो जाते हो? ऐसे देश में आए हो, घूमना फिरना भी चाहिए, तुम्हें भी तो पता चले हमारा देश कैसा है। मैडम की बात पर मैंने मुस्कुरा कर कहा, मुझे यहाँ के बारे में कुछ मालूम नहीं है, ना ही यहाँ की जुबान आती है, बस इसलिए मैं अपने फ्लैट में जाकर बंद हो जाता हूँ। कहने लगी, आज मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें अपने देश की शहरों में घुमाती हूँ, तुम यहाँ के खूबसूरती देखकर दंग रह जाओगे। उनके बहुत जिद करने पर मैं उनके साथ उनकी गाड़ी में बैठ गया। वाकई यहाँ का शहर बहुत खूबसूरत था। काफ़ी देर तक मुझे यहाँ वहाँ अलग अलग जगह घुमाती रहीं और दिखाती रहीं। फिर ऐसी जगह ले गई जिसका मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था। वह एक छोटा सा डांस बार था जहाँ खुलेआम शराब पी जा रही थी और लड़कियों का डांस भी हो रहा था। मैंने ज़िंदगी में पहली दफ़ा किसी ऐसी जगह पर आया था, इसलिए मेरा सांस रुक रहा था और पता नहीं क्यों मेरे हाथ पांव भी कांप रहे थे। मैं पाँच मिनट भी ना लगे मुझे ऐसा लगा कि अगर मैं यहाँ ज़्यादा रुक जाऊँ मेरी तबीयत ख़राब हो जाएगी। मैंने मैडम से कहा, मेरे लिए यहाँ रुकना मुश्किल है, ये सब कुछ बहुत अलग है मैडम, मैं इस कल्चर का नहीं हूँ। मेरी बात सुनकर मैडम ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी थी। थोड़ी देर की तो बात है, तुम इस रंगरलियों की आदी हो जाओगे। इतनी खूबसूरत लड़कियाँ डांस कर रही हैं, तुम गौर से देखोगे तो नज़र ना हटा सकोगे। मैडम ज़बरदस्ती मेरा हाथ पकड़कर मुझे भी डांस फ्लोर पर ले आई थी और मेरे साथ डांस करने लगी। मैं डांस क्या कर रहा था, बस ज़बरदस्ती जैसे मेरा हाथ पकड़कर मुझे घुमा देती, मैं घूम जाता। समझ नहीं आ रहा था किस तरह उन्हें मना करूं और यहाँ से फ़रार हो जाऊं। फिर इतनी देर में मैडम ने एक ड्रिंक भी मेरे हाथ में पकड़ा दी। मैंने मना किया और कहा कि मैं शराब नहीं पीता, तो वह कहने लगी, शराब नहीं है, जूस है, मुझे मालूम है कि तुम शराब नहीं पीते। उनकी बातों में आकर मैंने वह ड्रिंक पी ली, लेकिन वही हुआ जिसका मुझे डर था। मुझे कुछ ही देर में अपना होश हवास खो बैठा था। उन लड़कियों के डांस में मैं बिल्कुल खो गया था। जब सुबह के वक्त मुझे होश आया तो मैं अपने फ्लैट में मौजूद था। मैं नहीं जानता था कि मैं यहाँ तक किस तरह पहुँचा हूँ।
सारी रात क्या कुछ हुआ है। मेरा सर बहुत ज़्यादा ही भारी हो रहा था। बड़ी मुश्किल से मैंने खुद को संभाला, मुंह हाथ धोया और फिर मुझे बाथरूम में जाकर नहाना पड़ गया, क्योंकि रात के किसी भी वाक़ये के बारे में मुझे कुछ नहीं पता था।
समझ नहीं आ रहा था कि मैडम ने मेरे साथ ऐसा क्या किया है, जबकि वे जानती थी कि मैं शराब नहीं पीता। फिर भी उन्होंने मुझे झूठ बोलकर शराब पिलाई। एक ऐसी जगह ले गई जहां मैं जाने का सोच भी नहीं सकता था। पता नहीं वह क्या चाहती थी। काफ़ी देर के बाद जब मैं खुद को संभाल पाया तो तैयार होकर दफ्तर पहुंच गया था। मैडम पहले से ही वहां मौजूद थी। मुझे देखकर हंसने लगी और कहने लगी, मकसूद, तुम जूस पीकर भी अपने होश खो बैठे थे। अगर तुम्हें सही में मैं शराब पिला देती तो क्या होता? मैंने नाराज़गी से उन्हें देखा था और कहा था कि आपने मुझे जूस नहीं, शराब ही पिलाई थी। वह कहने लगी, जितनी हल्की शराब मैंने तुम्हें दी थी उसे यहाँ पर जूस ही कहा जाता है। मुझे क्या मालूम था कि तुम ऐसी भी बहक जाओगे। मैंने शर्मिंदगी से नज़र झुका ली थी और मैडम से कहा कि मैं आइंदा ऐसी किसी जगह पर नहीं जाऊंगा। उन्होंने मेरे हाथ पर हाथ रखा और कहने लगी कि मैं तो बस इसलिए तुम्हें लेकर गई थी ताकि तुम्हें सहाना की कमी महसूस ना हो। मैं जानती हूँ कि तुम अपनी पत्नी को बहुत याद करते हो। परदेसियों के लिए औरतों के बगैर यहाँ ज़िंदगी बिताना मुश्किल है।
मैं उसकी बात अच्छी तरह समझ रहा था। मैडम कहने लगी, चलो मैं तुम्हें एक ऑफ़र देती हूँ और चौबीस घंटे भी देती हूँ। चौबीस घंटे में मेरी ऑफ़र कबूल कर लो और तुम्हारी ज़िंदगी बदल जाएगी, नहीं तो तुम्हें परेशानी उठानी पड़ेगी। कौन सी ऑफ़र? मैंने हैरत से पूछा। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि अचानक ही वह कहने लगी, बहुत ज़बरदस्त ऑफ़र है, सोच समझ कर जवाब देना। ये बात तो तुम्हें भी मालूम है कि तुम दो साल तक बगैर बीवी के तुम्हें यहाँ ज़िंदगी बितानी है, इसलिए मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ। तुम मुझसे शादी कर लो और हम दोनों यहाँ अच्छी ज़िंदगी बिताएंगे। तुम अपनी बीवी को पैसे भिजवाते रहना, वह भी खुश रहेगी। मैडम की बात सुनकर मैं हक्का बक्का रह गया। अपनी कुर्सी से उठकर खड़ा हो गया। मैंने कहा, आप कैसी बातें कर रही हैं मैडम जी? आप जानती भी हैं मैं शादीशुदा हूँ और दस दिन की दुल्हन को छोड़कर यहाँ आया हूँ। कैसे उसे धोखे दे सकता हूँ और फिर आपसे शादी? वह मुस्कुराई और कहने लगी, तुम्हारे पास चौबीस घंटे हैं, अच्छी तरह सोच समझ लो, वरना तुम्हारी रात वाली सारी वीडियो मेरे पास है। किस तरह तुमने नशे की हालत में औरतों के साथ अपनी ख्वाहिशों को पूरी कर रहे थे, मैं सारी वीडियो तुम्हारी बीवी को भिजवा दूंगी और फिर तुम उसको जवाब देते रहना। तुम्हारी शादीशुदा ज़िंदगी पूरी तरह ख़त्म हो जाएगी और मैं तुम्हें जॉब से निकाल कर वापस तुम्हारे देश हिंदुस्तान भेज दूंगी, तो तुम्हें वहाँ नौकरी भी नहीं मिलेगी। तुम हर तरफ से नुकसान उठाओगे। उससे अच्छा है कि तुम मुझसे शादी कर लो। मैडम तो खुलेआम मुझसे ब्लैकमेल कर रही थी और मैं आंखें फाड़े उन्हें देख रहा था। मैं सोच भी नहीं सकता था कि ग्रीनलैंड की औरतें इस तरह चालाक होंगी। लेकिन मैडम मुझसे ही शादी क्यों करना चाहती थी? यहाँ एक से बढ़कर एक मर्द था, उन्हें तो कोई भी मिल सकता था। वह जवान भी थी और पैसे वाली थी, लेकिन पता नहीं क्यों वह मुझसे शादी की ख्वाहिशमंद थी। मैं बिना कोई जवाब दिए उनके ऑफिस से बाहर निकल आया था।
यहाँ एक दो और हिंदुस्तानी आदमी थे। मुझे परेशान देखकर उनमें से एक पूछने लग गया था, क्या बात है मकसूद भाई, आपको क्या हो गया है? जब कुछ समझ नहीं आया और परदेश में अपने देश का बंदा मिला, मैंने उनके सामने अपने दिल का बोझ हल्का करने बैठ गया था। मेरी बात सुनकर वह हंसने लगा और कहने लगा, मालकिन ऐसे ही हिंदुस्तानी शादीशुदा आदमियों में बड़ी दिलचस्पी लेती हैं। आप उसके कोई पहले पति थोड़ी होंगे, उससे पहले भी तो यहाँ बहुत से हिंदुस्तानी मर्दों से शादी कर चुकी होगी। उसकी बात सुनकर मेरे होश उड़ गए थे। ये कैसी औरत थी जो पहले भी कई शादियाँ कर चुकी थी। फिर उसी हिंदुस्तानी आदमी ने मुझे शुरू से लेकर आखिरी तक सारी कहानी सुनाई। असल में मालकिन ने पहली शादी सचमुच में मोहब्बत की की थी और वे एक हिंदुस्तानी आदमी था। उसके खातिर मालकिन ने क्या कुछ नहीं किया था, अपने माँ बाप तक को छोड़ दिया था। लेकिन उस आदमी ने मालकिन से बहुत सारे दौलत समेटा और फिर यहाँ से वापस हिंदुस्तान चला गया था। वहाँ पर अपनी बीवी बच्चों को छोड़कर आया था। ये बात मालकिन के दिल में ऐसी चुभी, उन्होंने उस आदमी की हरकत का बदला हर हिंदुस्तानी से लेनी शुरू कर दी थी। मालकिन बहुत सोच समझकर ऐसे हिंदुस्तानी शादीशुदा आदमी नौजवानों को नौकरी पर रखती थी, जो जवान होने के साथ साथ खूबसूरत भी होते थे, और फिर उनकी कोई ना कोई हरकत अपने पास कैमरे में कैद कर लेती थी, शादी के लिए मजबूर करती और फिर शादी करके कुछ साल बाद खुद ही छोड़ देती। आप बेफिक्र होकर उससे शादी कर लें, कुछ ही दिनों की तो बात है, वह खुद आपसे अलग हो जाएगी, वरना दूसरी सूरत में आप नौकरी से भी हाथ धोएंगे और बीवी से भी, क्योंकि मालकिन सचमुच में सारे सबूत आपके बीवी को पहुंचा देगी।
असलम की बात सुनकर मेरी रही सही जान भी निकल गई थी। मैं बहुत ही ज़्यादा मुश्किल में पड़ गया था। मेरा अपनी मैडम से शादी का कोई इरादा भी नहीं था। मैं सहाना को धोखे नहीं देना चाहता था और उस रात भी जो कुछ भी हुआ था मैंने अपनी मर्ज़ी से नहीं किया था, बल्कि मैं तो पूरी तरह नशे में था। मैडम ने पता नहीं मुझे ऐसा कुछ क्या करवाया था जिसकी धमकी वो मुझे अब दे रही थी। जैसे जैसे टाइम बीत रहा था मेरी सांस रुकने लगी थी। ये चौबीस घंटे मेरे लिए ज़िंदगी और मौत जैसी हो गई थी। मैं एक दफ़ा फिर अपनी मालकिन के पास गया था, उनके आगे हाथ जोड़ा और उनसे दरख्वास्त की थी, मैं उनसे शादी नहीं कर सकता, मुझे अपनी बीवी से बहुत मोहब्बत है, मैं उसे धोखे नहीं देना चाहता। लेकिन मालकिन की बात अपनी जगह पर बिल्कुल वैसी की वैसी थी। वह कहने लगी कि शादी तो तुम्हें करना ही होगा, वरना मैं तुम्हारी नौकरी को ख़त्म कर दूंगी और तुम्हें वापस भेज दूंगी, लेकिन साथ ही तुम्हें इतनी बेइज्जती का सामना भी करना पड़ेगा। तुम सारी ज़िंदगी अपनी पत्नी को सफाई देते रहना और सबको बताते रहना मैं बिल्कुल बेगुनाह हूँ, तुम पर कोई भी यकीन नहीं करेगा। मैडम की बातें सुनकर मुझे अंदाज़ा हो गया था कि वो अपने मकसद से पीछे नहीं हटने वाली। मैं उनके कमरे से निकल आया था। फिर चौबीस घंटे पूरे होने से पहले मैंने चुप से अपना टिकट बुक करवाया, अपना सामान समेटा और वापस हिंदुस्तान की फ़्लाइट ले ली। मैं नहीं जानता था कि आगे क्या होगा, लेकिन मैं ऐसा कुछ नहीं कर सकता था जिससे मैं अपने ही घर वालों की नज़रों में गिर जाता। सहाना तो पहले ही मेरे ग्रीनलैंड आने से खुश नहीं थी। अगर उसे मेरी दूसरी शादी का पता होता शायद वो पूरी तरह टूट जाती। मैं घर पहुंचा तो मेरे घर वाले मुझे दरवाजे पर देखकर हक्का बक्का रह गए। किसी को यकीन नहीं आ रहा था मैं इस तरह घर आया हूँ। माँ ने मुझे न जाने कितने सवाल पूछे थे। मेरे पास किसी बात का कोई जवाब नहीं था। मैं कमरे में गया, सहाना की नज़र मुझ पर पड़ी, उसकी चीख निकल गई। मैंने उसे सीने से लगाया और रोने लगा। वह तो बहुत ही कमज़ोर सी हो चुकी थी, ऐसा लगता था जैसे खाना पीना छोड़ दिया हो। मुझे उसकी हालत देखकर बहुत अफसोस हुआ था। जिसके खातिर मैं परदेश गया था वही पूरी तरह मिट्टी हो रही थी। मेरे इस तरह रोने पर वह बेचारी घबरा गई थी। मैंने उसे कह दिया था कि मैं उसके बगैर नहीं रह सकता था, इसलिए लौट आया। मेरी माँ ने मुझे बहुत बुरा भला कहा, लेकिन मैं उन्हें क्या बताता कि मैं किस मजबूरी में वापस लौटा था। कुछ ही दिनों में मुझे यहाँ पर नौकरी भी मिल गई थी। बहुत अच्छा तो नहीं सही, लेकिन बुरी भी नहीं थी। हमारे घर का गुजारा बस आराम से हो रहा था। फिर धीरे धीरे मैंने सहाना को सारी हकीकत बता दी थी, मैं क्यों लौट आया हूँ। ये सुनकर उसकी भी जान निकल गई थी। क्या वहाँ की औरतें इस तरह की होती हैं? वह मेरी बहुत शुक्रगुजार थी। मैंने उसे धोखे नहीं दिया था। मैं दूसरी शादी नहीं की थी। कभी कभी मैं सोचता हूँ कि हम मर्दों के लिए पैसा कमाना कितना मुश्किल काम है। हम अपना घर बार छोड़कर परदेश चले जाते हैं और वहाँ पर ऐसे बहुत से लोगों के शिकार भी बन जाते हैं जो हमारे साथ खेल खेलना चाहते हैं। मेरी ग्रीनलैंड की मैडम भी ऐसी ही थी। मुझे शादी के खातिर उन्होंने न जाने उस रात मुझसे क्या करवाया था, मैं नहीं जानता था। शायद वो मेरे अंदर के जज्बात जगाकर अपना मकसद हासिल करना चाहती थी। मुझे इस बात का एहसास दिलाना चाहती थी कि मैं बिल्कुल अकेला हूँ, मुझे शादी कर लेनी चाहिए। लेकिन मैंने सही टाइम पर सही फैसला किया था और लौट आया था। मैं अपनी माँ बहनों से और बेटियों से कहना चाहता हूँ कि अपने घर के मर्दों का ख्याल रखें, उनकी परेशानियों को और जिम्मेदारियों का एहसास करें, क्योंकि घर में रहने वाली, चार दीवारी के अंदर खुशियाँ देने वाली औरतें इस बात को नहीं जानती कि हम मर्द उन्हें ये खुशियाँ देने के लिए घर से बाहर की धूप में किस तरह अपने आप को जलाकर राख करते हैं। ज़िंदगी और खुशियों पर हमारा भी हक है, लेकिन हम अपने घर वालों के खातिर अपने सारे हक को भुलाकर बस फ़र्ज़ को निभाने के लिए दिन रात परेशान रहते हैं। हम जैसे मर्दों के हक में हर माँ बहन बेटी को दुआ करनी चाहिए। आप लोगों को क्या ख्याल है, जो मैंने इस तरह किया सब ठीक था या गलत? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मुझे आप लोगों के कमेंट का इंतज़ार रहेगा। अगर आपको आज की कहानी पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं हम अपनी कल की एक नई दिलचस्प कहानी के साथ। मुझ पर सदा अपना प्यार और स्नेह बनाए रखें। सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार दोस्तों।